जय हिंद दोस्तों, अगर आपका भी आने वाले कुछ दिनों में एग्ज़ाम है तो दोस्तों आप हिंदी और रीजनिंग पढ़ना बंद कर सकते हैं, क्योंकि हिंदी और रीजनिंग बहुत ही इजी पूछी जा रही है दोस्तों। पूछ टफ पूछी जा रही है मैथ्स। दोस्तों अगर आपसे मैथ्स कम बनती है तो आप मैथ्स पढ़ सकते हैं। और फ्रेंड्स जीएस में तो आप लोग जानते ही होंगे कि जीएस में हम कितना भी पढ़ लें, अगर फंस जाए तो ठीक है, नहीं फंसा तो ठीक है। तो फ्रेंड्स इसलिए मैं आप लोगों को कहता हूँ आप जीएस भी ना पढ़ें, रीजनिंग भी ना पढ़ें, हिंदी भी ना पढ़ें, आप सिर्फ मैथ्स में ध्यान दीजिए। दोस्तों मेरा भी एग्ज़ाम हुआ तो मैंने देखा कि जीएस और वो हिंदी और रीजनिंग दोनों तो मैंने बहुत ही कम समय में कर लिया था, पर मैथ्स फ्रेंड्स थोड़ी सी टफ पूछी जा रही है, इसलिए आप मैथ्स में ज़्यादा फोकस कीजिएगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को हिंदी के कुछ टॉपिक्स भी बता सकता हूँ, जैसे आप देख सकते हैं विलोम शब्द, पर्यायवाची, त्रुटि, गद्यांश, क्रिया विशेषण वगैरह। तो फ्रेंड्स ये सब टॉपिक तो आप लोग जानते ही होंगे। यहाँ पर न्यू टॉपिक जो हैं वो क्या बोलते हैं, क्रिया विशेषण और कारक। ये फ्रेंड्स आप नवीन सर की एक वीडियो देखे होंगे आर डब्ल्यू ए चैनल से, यदि आप जुड़े हैं तो। यदि आप नहीं भी जुड़े हैं फ्रेंड्स तो आप किसी भी टीचर की ये वीडियो देख सकते हैं जिसमें उन्होंने क्रिया विशेषण और कारक पढ़ाया होगा। तो फ्रेंड्स आप किसी भी टीचर से ये बस थोड़ा पढ़ के चल जाइएगा, क्योंकि एक से दो क्वेश्चन इनसे पूछे जा रहे हैं। जैसे मेरे, मेरी शिफ्ट में सिर्फ एक क्वेश्चन पूछा गया था, हो सकता है आपकी शिफ्ट में दो क्वेश्चंस पूछे जाएं। तो फ्रेंड्स आप ये पूरा पढ़ के चले जाइएगा, हिंदी में ये बस पढ़ लीजिएगा। बाकी फ्रेंड्स ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं फंसा रहे हैं, बहुत इजी पूछी जा रही है हिंदी और रीजनिंग। मैंने फ्रेंड्स तीन चार शिफ्टों के एनालिसिस, बहुत सारे एनालिसिस भी देखा हूँ और सभी में मैंने ये पाया हूँ कि हिंदी और रीजनिंग बहुत ईजी है, मैथ्स बस थोड़ी कैलकुलेटिव है। तो फ्रेंड्स आप मैथ्स बस थोड़ा पढ़ लीजिएगा। फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको कुछ वीडियो से फ़ायदा मिल रहा हो तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा फ्रेंड्स। और जीडी से संबंधित जितनी भी जानकारी है, physical, medical, exam, cut off, सबकी डिटेल्स की वीडियोस फ्रेंड्स मेरे चैनल पर आती रहेंगी, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर आपको कोई क्वेश्चंस पूछना है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।